Hello guys, welcome back point Tech Support. जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, इस टाइप का powerpoint में animation आज हम क्रिएट करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। कंट्रोल एन से एक नई स्लाइड ले लेंगे और इसके अंदर जो भी कंटेंट है उन कंटेंट्स को हम यहाँ से देखिएगा डिलीट कर लेते हैं। इस पेज के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट बैकग्राउंड में जाएंगे और फॉर्मेट बैकग्राउंड से इसके अंदर कोई भी एक प्लेन कलर हम दे सकते हैं। तो यहाँ पे अभी हम ब्लैक कलर ले लेते हैं। इसके बाद में अपने इंसर्ट ऑप्शन में जाएंगे और शेप टूल एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से एक line ड्रॉ करेंगे जिसको कंट्रोल और शिफ्ट को होल्ड करते हुए कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। इस line को तकरीबन फाइव के आसपास हम रख लेंगे, बाकी आप कम या ज़्यादा इसको रख सकते हैं। इसके बाद इस line को क्लिक करते हुए शेप आउटलाइन पे जाएंगे और यहाँ से इसका कलर हम वाइट कर देंगे। आउटलाइन से ही इसकी जो वेट है उसको वन पीटी कर देंगे। इसके बाद इस line को सेलेक्ट करके यहाँ एक अलाइन ऑप्शन मिलेगा, इसमें अलाइन सेंटर करेंगे और इसको ही हम अलाइन मिडिल कर देंगे। तो ये पेपर के ठीक बीच में ये line हमारे पास आ जाएगी। इसके बाद हम इसके ऊपर एक animation लगाएंगे। अभी animation में जाएंगे और ऐड animation से स्पिन animation हम इसके अंदर लगा देंगे। जैसे हमने स्पिन इसके ऊपर लगाया, स्पिन के बाद में इसको देखिएगा यहाँ से विद प्रीवियस कर देंगे और इसकी जो स्पीड है उसको हम यहाँ से थ्री कर देते हैं और इसका जो डिले है उस डिले को हम यहाँ से पॉइंट फाइव ज़ीरो कर देते हैं। इसके बाद animation पेन में जाएंगे और animation पेन से इसकी सेटिंग में चलेंगे, टाइमिंग में जाके इसको अनटिल एंड ऑफ स्लाइड करेंगे, इफेक्ट में जाके ऑटो रिवर्स करके इसको हम ओके कर देंगे। इस तरह से ये हमारा animation प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी इसके ऊपर एक और दूसरा animation लगाएंगे, ऐड animation पे जाएंगे और ऐड animation से ग्रो एंड श्रिंक एक animation है हमारा, इसको लगाएंगे। इसका जो ड्यूरेशन है वो टू ही रखेंगे और यहाँ से देखिएगा इसका, इसको भी हम विद प्रीवियस कर लेते हैं और इसका जो डिले है ये ऑलरेडी यहाँ पे पॉइंट फाइव है, उसको पॉइंट फाइव रखेंगे। इसको क्लिक करते हुए टाइमिंग पे जाएंगे, इफेक्ट में जाएंगे, ऑटो रिवर्स करेंगे। इसके बाद में टाइमिंग पे जाएंगे, इसको until end of until end of slide इसको कर देंगे। और देखिएगा इफेक्ट में ही एक ऑप्शन है वन फाइव जीरो परसेंट यहाँ पे शो होता है, इसको क्लिक करते हुए इसको हुक करके इसको ओके कर देंगे। इसके बाद इसकी इस animation की यहाँ से डुप्लीकेट कॉपीज़ करेंगे, तो इसकी कई सारी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कंट्रोल डी से करीबन 15 या आप कम या ज़्यादा भी कॉपी इसकी ले सकते हैं। इस ऑल ओवर को सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद फॉर्मेट पे जाएंगे, अलाइन करेंगे, अलाइन सेंटर करेंगे और अलाइन यहाँ से मिडिल कर देंगे, तो ये पेज के ठीक सेंटर में आ जाएगा। animation पैनल में चलेंगे तो यहाँ ऑल ओवर animation हमें यहाँ से देखिएगा शो हो जाएंगे। अभी हम इनका डिले चेंज करेंगे। डिले चेंज करने के लिए आपका जो डिले है वो पॉइंट फाइव स्टार्टिंग में दिया है। इसके बाद यहाँ से इस डिले को आगे की साइड में हल्का हल्का इस तरह से बढ़ा देंगे।
अभी इनको हम सेलेक्ट करेंगे। अभी देखिएगा प्ले करके अगर देख स्लाइड शो पे जाएंगे और फ्रॉम करंट स्लाइड करेंगे तो इस टाइप से कुछ animation हमारा यहाँ से देखिएगा ये प्ले हो जाएगा। अभी एस्केप करके बाहर आएंगे और इन ऑल ओवर को हम सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद इसकी भी डुप्लीकेट करेंगे, कंट्रोल डी। डुप्लीकेट करने के बाद फॉर्मेट पे जाएंगे, फॉर्मेट पे आउटलाइन से हम इसका कलर चेंज कर लेंगे और इसको भी हम उठा के इसके ऊपर ले जाके हम सेट कर देंगे। अभी देखिएगा जो सेलेक्टेड पैनल है हमारा, ये जो एरिया हमने सेलेक्ट किया है इसको हम यहाँ से चेंज करेंगे। इसमें जो animation है, यहाँ पहले animation को हम सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में कंट्रोल को प्रेस करते हुए सेकंड को सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से ऑल्टरनेट बेस पे हम इनको सेलेक्ट कर लेंगे। इसकी सेटिंग में जाएंगे, इफेक्ट में जाएंगे, इफेक्ट में, और इफेक्ट में जाने के बाद देखिएगा जो स्पिन animation है हमारा, हमने उसको सेलेक्ट किया। यहाँ से अगर हम देखें तो हमने सिर्फ पर्टिकुलर स्पिन को किया है। स्पिन को सेलेक्ट करने के बाद इस पॉइंट पे जाके टाइमिंग पे जाएंगे और टाइमिंग पे जाने के बाद इफेक्ट एक ऑप्शन हमें मिलेगा। इफेक्ट में हम इसको क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसको देखिएगा काउंट क्लॉकवाइज करेंगे और इसको हम ओके कर देंगे। इसके बाद में हम दोबारा से फिर अगला animation सेलेक्ट करेंगे। इसी के अंदर इसी पोर्शन को हम पकड़ेंगे, इसमें जो सेकंड पोर्शन है इसको हम सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल प्रेस करते हुए ऑल्टरनेट बेस पे इनको भी हम सेलेक्ट कर लेंगे। इसके भी इस पॉइंट पे जाएंगे, टाइमिंग पे जाएंगे और टाइमिंग पे जाने के बाद इफेक्ट में जाना है हमें फिर, और इफेक्ट में जाके इसको भी देखिएगा जहाँ पे हमने 400 लिखा है इसको आप 300 करके एंटर करेंगे तो 300 आ जाएगा और इसको हम ओके कर देंगे। अभी हमें अगर इस animation को स्लाइड शो से फ्रॉम करंट स्लाइड करके प्ले करके देखेंगे तो देखिएगा कुछ इस टाइप का इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। एस्केप करके बाहर आते हैं, इसका नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। इसी स्लाइड का हम डुप्लीकेट करके नीचे आएंगे और <clears throat> इसको भी हम ऑल ओवर को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जो ये स्लाइड है हमारी, इसको हम यहाँ से या तो कोई कलर कर लेंगे, नहीं तो ऐसा भी रख सकते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इंसर्ट में शेप टूल पे जाएंगे और यहाँ से एक ओवल शेप ड्रॉ करेंगे। कंट्रोल शिफ्ट को होल्ड करते हुए इस तरह से एक ओवल शेप बनाएंगे। इसका साइज हम अपनी स्लाइड के बराबर रखेंगे, जितनी हमारी स्लाइड है। इसको भी अलाइन जाएंगे, अलाइन से अलाइन सेंटर करेंगे और अलाइन मिडिल कर देंगे तो ये स्लाइड के बीच सेंटर में आ जाएगा। इसके बाद कंट्रोल डी करके इसकी दूसरी इसी तरह से शेप ले लेंगे और इसको भी हम यहाँ कॉर्नर से पकड़ के कंट्रोल शिफ्ट को होल्ड करते हुए अंदर की साइड में इस तरह से कुछ ड्रैग करेंगे।
फिर इसकी एक डुप्लीकेट करेंगे, इस डुप्लीकेट को भी हम इसके ऊपर रखेंगे और फिर हम कंट्रोल शिफ्ट को होल्ड करते हुए अंदर की साइड में कुछ इस तरह से खींचेंगे इसको, फिर डुप्लीकेट करेंगे। इस तरह से इन ऑल ओवर को हमें सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद मर्ज एंड शेप पे जाएंगे और यहाँ से क्लिक करते हुए इसको हम कंबाइन कर देंगे। इसके बाद में ये कंबाइन हो जाएगा और यहाँ से देखिएगा इस फॉर्मेट में जाके इसका जो कलर है हम यहाँ से ब्लैक कर देते हैं और इसकी जो आउटलाइन है उसको भी हम यहाँ से डार्क ब्लैक कर देते हैं और इसकी हम एक कॉपी करेंगे, कॉपी, और कॉपी करने के बाद यहाँ पे आके कंट्रोल वी कर देंगे और इसको भी हम प्रॉपर पेज पे सेट कर देंगे। ऑलरेडी यहाँ से सेट है। और अभी जो सेकंड वाली स्लाइड है इसको हम डिलीट कर देंगे। फर्स्ट स्लाइड को अभी जाके हम स्लाइड शो से प्ले करके देखेंगे तो कुछ इस टाइप का इफेक्ट मिलेगा जो स्टार्टिंग में मैंने आपको दिखाया था। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अभी तक आप लोगों ने चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस टाइप के और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल मोइन Tech Support को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching this video. Have a nice day.